नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे Bhakti and fun video channel में स्वागत है। आज मैं आप लोग को अगहन मास की गणेश जी की कथा सुनाने जा रही हूँ। तो चलिए भक्तों, श्रवण करते हैं। एक बार की बात है, भगवान शिव और माता पार्वती नदी के किनारे बैठे हुए थे। इसी दौरान माता पार्वती को चौपड़ खेलने की इच्छा हुई। वहाँ कोई तीसरा नहीं था। ऐसे में माता पार्वती ने फैसला करने के लिए मिट्टी की एक मूर्ति बनाई, साथ ही उसमें जान भी डाल दी। माता पार्वती और भगवान शिव ने उस बच्चे को आदेश दिया कि उसे यह खेल अच्छे से देखना है और अंत में यह बताना है कि इस खेल में किसकी हार हुई और किसकी जीत। दोनों ने चौपड़ खेलना शुरू किया। माता पार्वती बार बार भगवान शिव से जीत रही थी। खेल खत्म होने के बाद जब बालक से पूछा गया कि कौन जीता है तो उसने भगवान शिव को विजयी घोषित कर दिया। यह सुन पार्वती जी को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने बालक को लंगड़ा होने का श्राप दे दिया और वह लंगड़ा हो गया। उस बालक ने माता पार्वती से माफ़ी मांगी, लेकिन उन्होंने कहा कि यह श्राप अब वापस नहीं हो सकता, लेकिन वह एक उपाय बता सकती हैं जिससे वह श्राप से मुक्ति पा सकेगा। उन्होंने कहा कि संकष्टी वाले दिन यहाँ पर पूजा करने कुछ कन्याएं आती हैं, उनसे व्रत विधि जानकर सच्चे मन से व्रत करने से श्राप से मुक्ति मिल जाएगी। बालक ने माता पार्वती के कहे अनुसार पूरी श्रद्धा और भक्ति से विधि अनुसार व्रत किया। उसकी सच्ची भक्ति और आराधना देख गणेश जी प्रसन्न हो गए। गणेश जी ने उससे उसकी इच्छा पूछी। बालक ने माता पार्वती और भगवान शिव के पास जाने की अपनी इच्छा को जाहिर किया। गणेश जी ने उस बालक की इच्छा पूरी की और उसे शिवलोक पहुंचा दिया। वहां उसे शिव जी मिले, क्योंकि माता पार्वती शिव जी से नाराज होकर कैलाश छोड़कर चली गई थी। शिव ने उस बच्चे से पूछा कि वो यहाँ कैसे आया। तब उसने संकष्टी के व्रत के बारे में बताया। इसके बाद भगवान शिव ने भी माता पार्वती को मनाने के लिए उस व्रत को किया। इसके प्रभाव से माता पार्वती प्रसन्न हो गई और कैलाश वापस लौट आई। धन्यवाद। अगर आप सभी को मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।